बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। बोलो श्री Satguru महाराज की जय। मीठा गुझ मासुक का, काहू आशिक कहे न कोई। पड़ोसी पण ना सुने, यो आशिक छिपी रोए, यो आशिक छिपी रोए। आशिक कहिए तिनको, जो हक पर होए कुर्बान। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। अक्षरातीत धामधनी श्री राज्य श्री इंद्रावती जी के हृदय धाम में विराजमान होकर सिंधी ग्रंथ के इस प्रकरण में, जिस प्रकरण का शीर्षक है आशिक के गुनाह, इस प्रकरण में उन प्रत्येक ब्रह्म सृष्टियों को अपने अपने गुनाह बता रहे हैं जिन्होंने स्वयं को आशिक होने का दावा किया है। ये जो अंतिम तीन प्रकरण हिंदुस्तानी भाषा में है सिंधी ग्रंथ के, इसमें सबसे जो पहला प्रकरण है यह है आशिक के गुनाह, कि आशिक कहने वाले ब्रह्म सृष्टियों ने, स्वयं को आशिक कहलाने वाली ब्रह्म सृष्टियों ने ऐसा कौन सा गुनाह किया इस जागनी के ब्रह्मांड में आकर। और इस चौपाई में कह रहे हैं कि आशिक कहिए तिनको जो हक पर होए कुर्बान। अगर ब्रह्म सृष्टियों को स्वयं के दावा को सत्य साबित करना है कि जब राज्य से हमने कहा कि हम आशिक हैं, हम आपसे प्रेम करते हैं, तो आशिक कहलाने वाली ब्रह्म सृष्टि तो उनको कहा जाए जो हक पर होए कुर्बान, जो राज्य पर कुर्बान हो जाए, समर्पित हो जाए। सौ भांते मासूक के सुख गुज लेवे सुभान। अनेक प्रकार से मासूक, जिनको हम मासूक कह रहे हैं, उनको प्रसन्न करने के लिए सौ तरीके अपनाने पड़े तो भी अपनाए, और गुज रूप से, गुज अर्थात गुप्त रूप से, अंदरूनी रूप से सुभान अर्थात प्रियतम का सुख लें। चूँकि इससे पहले की चौपाई में हमने सुना, मीठा गुज मासुक का काहू आशिक कहे न कोई। आशिक ब्रह्म सृष्टि जो भी स्वाद राज्य से लेती है, जो भी आनंद, जो भी लज्जत लेती है, उसका ढिंडोरा नहीं पीटती है। अगर कोई भी सुंदर साथ अपने अनुभव का ढिंडोरा पीट रहा है तो इसका मतलब यह है कि वो उस अवस्था में नहीं पहुंचा है। अवस्था की बात होती है। जैसे अगर हमारी सिर्फ बौद्धिक जागृति हुई है तो तब की अवस्था कुछ अलग होती है। अगर हमारी अवस्था जीव के जागृति की हुई है तो तब हमारी स्थिति कुछ अलग होती है। आत्म जागृति की जो अवस्था है वो भिन्न है और परात्म की जागृति की तो अभी इस जागनी के ब्रह्मांड में बात नहीं की जा सकती। तो प्रत्येक जागृति की अवस्था का फर्क पड़ता है और बौद्धिक जागृति में भी सबका बौद्धिक स्तर अलग-अलग होता है। वाणी की जितनी समझ आती जाएगी उसी हिसाब से हमारी करनी और हमारी रहनी में परिवर्तन होता जाएगा। उदाहरण के लिए, जब कोई व्यक्ति कोई भी सुंदर साथ तारतम ज्ञान ग्रहण करता है शुरुआत में, तारतम लेने के बाद अब चूंकि उसने सीखा है, उसने जाना है कि दुनिया के जितने भी देवी देवताओं के आगे हम प्रणाम करते थे, सिर झुकाते थे, जिनकी हम आराधना करते थे, भक्ति करते थे, सेवा पूजा परिक्रमा किया करते थे, वे सब नश्वर हैं अथवा वे सब भी उस अक्षरातीत की भक्ति करते हैं। तो हमें शुरुआत में इतना समझ में आता है कि हमें इन देवी देवताओं से कुछ मांगना नहीं है। अगर अध्यात्म में इतना भी नहीं पहुँचे हैं तो शुरुआत में क्या होता है, अगर हमारे पास ब्रह्म ज्ञान नहीं है तो इससे पहले हम कोई भी काम करते हैं, अगर भक्ति का कोई भी कार्य कर भी रहे हैं, चाहे पूजा कर रहे हैं, चाहे परिक्रमा कर रहे हैं, चाहे भोग लगा रहे हैं, तो उसके पीछे एक स्वार्थ छिपा रहता है कि हम ये चढ़ाएंगे तो भगवान हमारा ये काम कर देंगे, अगर हम भगवान के नाम पे ये पाठ करेंगे, ये इस ग्रंथ का पाठ करेंगे तो भगवान हमारा ये काम कर देंगे। उसके बाद अगर उस क्षेत्र में भी आध्यात्मिक विचार में थोड़ा सा परिवर्तन आता है तो लगता है कि नहीं, भक्ति तो हमें लौकिक इच्छाओं के लिए नहीं करनी चाहिए। तो उसी तरह से तारतम्य ज्ञान ग्रहण करने के बाद उस सुंदर साथ को इतना पता चल जाता है कि हमें दुनिया के देवी देवताओं से कुछ नहीं मांगना, लेकिन उसके दिमाग में ये होता है कि हम दो देवताओं से तो नहीं मांग सकते तो किससे मांगें, तो हम सोचते हैं कि अच्छा हमें जो मांगना भी होगा तो हम राज्य से मांगेंगे।
तो हम दुनिया के लौकिक देवी देवताओं से लौकिक चीज़ें न मांग करके राज्य से मांगने लग जाते हैं। शुरुआत में हम राज्य के सामने जब प्रणाम करने आते हैं या फिर कभी वाणी का पारायण रखते हैं, पाठ रखते हैं, मेहर सागर का पाठ करते हैं या अलग-अलग अवसरों में अलग-अलग प्रकरणों का पाठ करते हैं, तो राज्य से हम ये मांग रहे होते हैं कि हमारे घर में ये अच्छा हो जाए, अगर किसी को रोग है तो रोग समाप्त हो जाए, किसी की नौकरी नहीं लग रही तो नौकरी लग जाए। जैसा कि हम परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी के जीवनी में, चाहे प्रेम का चाँद के माध्यम से, चाहे कहीं किसी और माध्यम से हम जान चुके हैं कि एक बार किसी सुंदर साथ ने बड़े महाराज जी को कहा कि महाराज जी इतने सारे सुंदर साथ हैं जो परम धाम का दर्शन चाहते हैं, आप तो साक्षात आपके अंदर राज्य विराजमान है, आप सुंदर साथ को दर्शन क्यों नहीं करा सकते? तो महाराज जी ने कहा कि कोई भी सुंदर साथ राज्य का दर्शन करना नहीं चाहता है, कोई भी सुंदर साथ अपना आत्मिक कल्याण नहीं चाहता है, सभी किसी न किसी तरह लौकिक रूप से जुड़े हुए हैं। फिर भी जब वो सुंदर साथ नहीं मानी तो महाराज जी ने कहा अच्छा ठीक है, तुम सुंदर साथ को जाकर बोल देना कि महाराज जी को आज जो मांगना हो मांग लेना, महाराज जी पूरा कर देंगे। तो उस सुंदर साथ ने, उस माता ने जाकर के सुंदर साथ के बीच में ये बात फैला दी कि महाराज जी सुंदर साथ की सारी इच्छा आज पूरी करने वाले हैं। ये नहीं बताया कि राज्य मांगना है या परम धाम का दर्शन मांगना है। तो जैसे ही मांगने की बात चली तो एक एक करके सुंदर साथ महाराज जी के पास पहुंचता था। और जा कर के कोई कहता है कि मेरे, मेरी बहू मेरे से लड़ाई करती है तो आप उनको शांत कर दीजिए। महाराज जी ने कहा कि राज्य की, राज्य सब ठीक कर देंगे। कोई कहता है कि मेरे बेटे की नौकरी नहीं लग रही है। ऐसी ऐसी सारी लौकिक इच्छाएं ही महाराज जी के सामने प्रस्तुत की गई। तो उसी तरह से ये एक उदाहरण है। इसी तरह से बहुत सारे ऐसे उदाहरण हम बीतक के अंदर भी सुनते हैं या किसी अन्य परमहंस के जीवनी से भी हम ऐसी कहानियाँ अथवा ऐसे उदाहरण हम ले सकते हैं कि सुंदर साथ लौकिक इच्छा ही मांगता है, लौकिक चाहनाओं को, को ही पूरा करना चाहता है। तो ये हो गई पहली स्थिति कि हम दुनिया के देवी देवताओं से न मांग करके राज्य से हम लौकिक इच्छाओं की पूर्ति करवाना चाह रहे हैं। उसके बाद दूसरी अवस्था ऐसी बनती है जैसे किरंतन की वाणी में इंद्रावती जी कहती हैं, मागत हो मेरे दुल्हा मन कर करम वचन, ए जिन तुम खाली करो मैं अर्ज करूं दुल्हन। उसी प्रकरण में आगे कहती हैं, प्रेम दर्द में इश्क तुम्हारा फेर फेर मागूं फेर, प्यारी मिलूं प्यारी पीयूसों प्यारी महामत कहे बेर बेर। तो पहले तो लौकिक चीज़ें मांग रहे थे सुंदर साथ, लेकिन जब उस अवस्था में पहुंचेंगे इंद्रावती जी ने जिस अवस्था का वर्णन किया उस प्रकरण में किरंतन के, तो उस अवस्था में अगर हम पहुंचेंगे तो हम राज्य से राज्य के प्रेम की मांग करेंगे। हम कहेंगे कि हमें वाणी को समझने की समझ दीजिए, हमें अपना प्रेम दीजिए, हमें अपना लज्जत, अपना आनंद दीजिए, हमारे हृदय में आकर के आप विराजमान हो जाइए। लेकिन उस अवस्था में भी आज हर कोई नहीं पहुंचा है। अभी तो हम सिंधी ग्रंथ की बात कर रहे हैं, किरंतन ग्रंथ तक अवस्था कुछ और है, सिंधी में आते आते स्थिति कुछ और हो गई है। इसके विषय में हम बाद में चर्चा करेंगे। पहले किरंतन की उस स्थिति के विषय में बात करते हैं कि जब किरंतन की वाणी में कह रहे हैं कि प्रेम दर्द में इश्क तुम्हारा, फेर फेर मांगूं फेर। हम सुंदर साथ पढ़ने के लिए तो सिंधी की वाणी पढ़ रहे हैं, अभी चर्चा कर रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन अभी हमारी स्थिति वो भी नहीं हुई है। किरंतन वाली स्थिति भी अभी हमारी नहीं हुई है। हम राज्य से राज्य का प्रेम नहीं मांग रहे हैं, हम राज्य से राज्य का आनंद नहीं मांग रहे, हम राज्य से अब तक भी लौकिक चीज़ें ही मांग रहे हैं। और ये ये बात मैं पिछली भी शायद दो या तीन चर्चाओं में कह चुका हूँ। जब ये लॉकडाउन लागू हुआ था तब भी मैंने ये बात कही थी कि अभी सुंदर साथ का अवसर मिला है और अभी हम सुंदर साथ विरह के प्रकरणों का पाठ करके, मेहर सागर के प्रकरणों का पाठ करके हम राज्य से क्या मांग रहे हैं? हम राज्य से और कुछ तो मांग ही नहीं रहे हैं। हम राज्य से कह रहे हैं कि राज्य ये जो दुख आया है लौकिक, इसको समाप्त कर दीजिए। तो अभी भी हम लौकिक चीज़ें ही मांग रहे हैं। हम राज्य से कब राज्य का प्रेम मांगेंगे, कब वो दर्द मांगेंगे, कब विरह मांगेंगे, कब दुख मांगेंगे? तो इस हिसाब से अभी हम बहुत पीछे हैं। एक तरफ हम कहते हैं कि दुखरे प्यारो मेरे प्राण को, सो मैं छोड़ियो क्यों कर जाए। दुनिया के जो भक्त कहे जाते हैं और भक्तों में भी जिनका नाम नहीं आता, मैं एक उदाहरण आपको देता हूँ, शायद आप पहले भी कई बार इस उदाहरण को अपनी चर्चा में सुन चुके हैं। जैसे कि द्रौपदी हैं। द्रौपदी का नाम भक्तों में नहीं लिया जाता कि द्रौपदी कोई बहुत बड़ी भक्त रही हैं, ऐसा कोई नाम नहीं लिया जाता। लेकिन द्रौपदी को जब पूछा गया, कृष्ण जी ने जब पूछा महाभारत का युद्ध समाप्त होने के बाद कि तुम्हें क्या चाहिए, तो उन्होंने कहा कि भगवान आप हमें दुख दीजिए। कृष्ण जी ने कहा कि इतने वर्षों से तो तुम दुख ही दुख झेलते आ रही हो, बारह वर्ष का वनवास, एक वर्ष का गुप्तवास, उसके बाद महाभारत की लड़ाई में अपनों को खोने का जो दुख है वो, तो दुख ही दुख जब तुम्हें मिल रहा है तो अभी तुम दुख मांग रहे हो क्यों? द्रौपदी ने कहा कि देखिए, मैं दुख इसलिए मांग रही हूँ क्योंकि जब भी हमें कष्ट आया आप हमारे साथ थे। महाभारत में प्रसंग आता है कि दुर्वासा ऋषि अपने हजारों शिष्यों के साथ में किसी के कहने पर पहुंच जाते हैं पांडवों के पास। अब वहाँ पर उनको खिलाने के लिए कुछ नहीं होता है, तो दुख भरे स्वर से पुकार करती हैं द्रौपदी कि भगवान लाज रखिए। कृष्ण जी वहाँ पर पहुँच जाते हैं, प्रकट होते हैं और फिर उस बर्तन में धो, धो चुके बर्तन में जो एक साग का टुकड़ा मिलता है उसको खा करके कृष्ण जी सबको तृप्त कर देते हैं। एक प्रसंग ये आता है। दूसरा, जिस समय में द्रौपदी ने सब कुछ भुला करके कृष्ण जी की पुकार की, जब दुशासन द्रौपदी की साड़ी खींच रहा था, जब वस्त्र हरण कर रहा था, तो उस समय उन्होंने कृष्ण जी को याद किया, कृष्ण जी ने उनकी रक्षा की थी। उसके बाद महाभारत के युद्ध में भी कृष्ण जी साथ थे। तो द्रौपदी ने कहा कि आप हर दुख में हमारे साथ थे, लेकिन जैसे ही अभी युद्ध के बादल समाप्त हो गए हैं, जैसे जैसे परिस्थिति अभी सामान्य हो, हो रही है, तो अब आप जाने की बात कर रहे हैं। इसलिए मैं चाहती हूँ कि हमें दुख मिले ताकि आप हमें हमेशा हमारे साथ रहें। लेकिन जब भी हम राज्य से कुछ मांगते हैं तो हम लौकिक चीज़ें ही मांग रहे होते हैं, लौकिक वस्तुएं, लौकिक सुख ही मांग रहे होते हैं। तो अभी हमारी अवस्था वो प्रेम दर्द में इश्क तुम्हारा फेर फेर मांगू फेर, उस अवस्था की भी नहीं हुई है। हमें इतना पता होना चाहिए कि राज्य को सब पता है कि, कि कौन से सुंदर साथ को अथवा किसको क्या देना है, क्यों देना है, कब देना है, कितना देना है, कैसे देना है या फिर नहीं देना है। हम अपनी दृष्टि से एक छोटी लौकिक दृष्टि से देखते हैं। मान लीजिए उदाहरण के लिए लालदास जी का उदाहरण ले, ले लेते हैं। जब वो लक्ष्मण सेठ थे, उनके पास निन्यानबे जहाज़ों से उनका व्यापार चला करता था, ऐसा हम सब जानते हैं। उनसे सब कुछ ले लिया। लक्ष्मण सेठ से सब कुछ लेने के बाद महामती लालदास बने। इंद्रावती जी से, मिहिर राज जी से सब कुछ लेने के बाद इंद्रावती जी को हबसे में जा कर के दर्शन हुआ, लेकिन दर्शन देने से पहले तो सब कुछ उन्होंने ले लिया। यहाँ तक कि जिस शरीर को अपना समझ रहे हैं, जिन सांसों को हम अपना समझ रहे हैं, कलश की वाणी में इंद्रावती जी कहती हैं, जब आह सुखी अंग में श्वास भी छोड़ियो संग, तब तुम पर्दा टाल के दियो मोहे अपनो अंग।
तो जब सब कुछ दिया उसके बाद ही इंद्रावती जी के हृदय में राज्य विराजमान हुए और उसके बाद उन्हीं इंद्रावती जी को एक बार के लिए सब कुछ ले लिया और सब कुछ लेने के बाद फिर उन्हीं को कहते हैं सुख लेऊं सुख देऊं सुख में जगाऊं साथ, इंद्रावती को उपमा मैं दई अपने हाथ। तो इस प्रकरण में जो बात बताई गई है कि आशिक कहिए तिनको जो हक पर होए कुर्बान, तो सच्चा आशिक वही है जो कुर्बानी करे। इस जागनी के ब्रह्मांड में कुर्बानी किए बिना ब्रह्म सृष्टियों को कुछ प्राप्त नहीं हो सकता। ये तो सामान्य सी बात है कि हम कहते हैं बोलचाल की भाषा में कहने को तो सब कहते हैं कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, ये डायलॉग है एक। इस वाक्य को शायद सब सुनते हैं, सब बोलते हैं, किसी न किसी परिस्थिति में पहुंच करके प्रत्येक व्यक्ति ने इस बात को बोला ही होगा कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। अगर कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, बहुत कुछ पाने के लिए बहुत कुछ खोना पड़ता है। और जिस राज्य को हम सब कुछ कहते हैं उस सब कुछ को अगर पाना है तो पहले जिस जिस को हम अपना समझ रहे हैं वो सब कुछ हमें त्याग करना पड़ेगा, सबका समर्पण करना पड़ेगा। सर्वस्व समर्पण का मतलब ही यही है, कुर्बानी का मतलब है सर्वस्व समर्पण। तो जब तक हमारे अंदर वो कुर्बानी की भावना नहीं आती है, जैसे मैंने कहा, इस बात को मैं फिर से दोहराना चाहता हूँ, इस बात को दिल में दोहराएं कि ये जो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है ये अल्प सत्य है, इसमें अर्ध सत्य भी नहीं कहूँगा, अल्प सत्य है। पूर्ण सत्य ये है कि अगर हमें सब कुछ पाना है, हम बोलने के लिए अगर राज्य को सर्वस्व कह रहे हैं, उस सर्वस्व को पाना है तो यहाँ के सर्वस्व का समर्पण करना पड़ेगा। इसीलिए इंद्रावती जी ने इस प्रकरण के माध्यम से हम सब सुंदर साथ को संबोधित करते हुए कहा, आशिक कहिए तिनको जो हक पर होए कुर्बान। जैसे इस संसार में एक बीज है, किसी भी वृक्ष का एक बीज है, बीज अगर जमीन पे ना गले तो वो वृक्ष नहीं हो सकता। गलने का मतलब मिटा देना स्वयं को, खुद की हस्ती को मिटा देना, अर्थात अपना सर्वस्व त्याग देना। एक बार के लिए वो बीज जमीन पे गल जाता है और उसके बाद फिर कुछ समय के बाद ऐसी अवस्था बनती है कि एक बीज ने जब अगर अपने आप को गलाया है जमीन पर तो उससे एक पौधा बनता है, पौधे के बाद वृक्ष बनता है और वृक्ष में जब फल लगते हैं तो ऐसे एक वृक्ष से फिर अनेकों बीज तैयार होते हैं। लेकिन उस एक से अनेक होने के लिए एक बार के लिए कुछ समय के लिए उस बीज को अपना सर्वस्व समर्पण करना पड़ा और उसके बाद वह एक ही अनेकों बीजों के रूप में, अनेकों फलों के रूप में फलीभूत हुआ। इसी तरह से अगर हम ब्रह्म सृष्टियों को अपना सर्वस्व कहने वाले राज्य की प्राप्ति करनी है तो एक बार के लिए अपना सब कुछ समर्पण करना पड़ेगा, सब कुछ त्याग करना पड़ेगा। तो ये जो प्रकरण का शीर्षक दिया गया है आशिक के गुनाह, तो सुंदर साथ को लग रहा होगा कि इसमें फिर इस प्रकरण में गुनाह की बात कहाँ पर की गई है, ऐसा कौन सा गुनाह हो रहा है। तो सबसे बड़ा गुनाह यही हो रहा है कि जो हमें करना चाहिए वही नहीं कर रहे हैं, यही तो गुनाह है। जो करना चाहिए वो ना करें और जो नहीं करना चाहिए उसको अगर कोई करता है तो उसको गुनाह कहा जाता है, उसको अपराध कहा जाता है। तो आशिक कहलाने वाली ब्रह्म सृष्टि का यही गुनाह हो रहा है कि हमें करनी चाहिए थी कुर्बानी, तो हम कुर्बानी नहीं कर रहे हैं। हमें अपना सर्वस्व समर्पण करना चाहिए था, लेकिन हम तो अपनी मैं खुद ही लेकर के बैठे हैं। दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं। अपना अहम लेना और समर्पण करना, अहंकार और समर्पण, ये इन दोनों में 36 का आंकड़ा है। जहां अहम है वहां समर्पण नहीं हो सकता और जहां समर्पण है वहां अहम नहीं हो सकता। आप सबने राजा जनक का उदाहरण सुना होगा कि राजा जनक ब्रह्मज्ञान पाना चाहते थे, तो अष्टावक्र उनके पास पहुंचे। उन्होंने कहा कि अगर तुम ब्रह्मज्ञान पाना चाहते हो, अगर तुम ब्रह्मज्ञान के अधिकारी बनना चाहते हो, तो मेरी एक बात माननी होगी, मैं तुम्हें एक चीज़ मांगता हूँ। उन्होंने कहा ठीक है। तो अष्टावक्र ने कहा कि मुझे अपना मन दे दो। क्यों मन देने का क्या मतलब है? सुनने में लग रहा होगा कि मन की बात क्यों की जा रही है, क्योंकि हम तो तन मन धन की बात करते हैं, तन मन धन के समर्पण की बात करते हैं, और दुनिया के लोग तो बहुत ही छोटी बात कर रहे हैं, सिर्फ मन देने की बात कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है। जहाँ मन आ गया वहाँ तन और धन अपने आप आएंगे। जहाँ धन हो वहाँ मन हो ये ज़रूरी नहीं है, वहाँ तन हो ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन जहाँ मन का समर्पण हुआ वहाँ तन धन अपने आप जुड़ जाएंगे। तो जैसे ही राजा जनक ने कहा कि मैं अपना मन आपको दे देता हूँ, उसके बाद अब मन में विचार तो आ रहे हैं, लेकिन क्योंकि शुरुआत में कहते ही कहना सरल होता है कि हमने अपना दिल दिया है, कहना जितना आसान है, मन देना, बुद्धि देना अथवा दिल देना, कहना जितना आसान होता है, समर्पण की बात करना जितना आसान होता है, प्रेम शब्द को लिखना, पढ़ना, उच्चारण करना, उसकी कहानियाँ बताना जितना आसान होता है, उसको करना उतना ही कठिन होता है। उसको सिद्ध करना उतना ही कठिन होता है। अब अगर कह रहे हैं कि मैंने अपना मन दे दिया है, लेकिन विचार तो तब भी चल रहे हैं। अगर विचार चल रहे हैं, हमारे स्वयं के विचार चल रहे हैं, इसका मतलब ये कि हमने सिर्फ मुख से कहा कि हमने अपना मन आपको दे दिया है। इस संसार के प्रेमी प्रेमिका भी अपना दिल एक दूसरे को देने की बात करते हैं, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं होता है। क्योंकि अगर हमने दिल दे दिया तो फिर हम सोच नहीं सकते किसमें हानि है किसमें लाभ है, हम सोच नहीं सकते। मन में ये मनन ही नहीं होगा कि इसमें नुकसान है इसमें फ़ायदा है। तो राजा जनक ने अपना मन कहने के लिए शुरू में दे दिया, फिर धीरे धीरे अब उनके स्वयं के मन पर नियंत्रण होने लगा कि इस मन से कुछ विचार नहीं करना है। शुरुआत में ये भी विचार ही आ रहा है, इस मन से कोई विचार नहीं करना, ये भी एक तरह का विचार है और मन में ही हो रहा है। लेकिन धीरे धीरे अभ्यास करते करते, प्रयास करते करते मन विचार शून्य हो गया, उनकी समाधि लग गई। मन की एकाग्रता प्राप्त हुई उनको और उनकी समाधि लग गई। और समाधि की अवस्था में उन्होंने जो भी अनुभव किया है, ब्रह्मज्ञान उसको नहीं कह सकते, क्योंकि वाणी के बिना किसी एक अवस्था तक पहुंचा जा सकता है अध्यात्म के, लेकिन उसको ब्रह्मज्ञान नहीं कहा जा सकता। हाँ, लेकिन जिनको वो ब्रह्मज्ञान समझते थे उसकी उन्हें प्राप्ति हो गई। तो अगर अगर हम ये चाहते हैं कि उन्होंने तो सिर्फ मन देने की बात की थी, और जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि हम सुंदर साथ तो तन मन धन न्योछावर कीनो बोलते हैं, प्रतिदिन ये झूठ बोलते हैं। जब भी हम सेवा पूजा करते हैं, आरती करते हैं, तो हम कहते हैं कि हमने अपना तन मन धन राज्य को सौंप दिया है। हम वाणी का गायन करते हैं, कुर्बानी को नाम सुन मोमिन उलसत अंग, पीछे होते जो मोमिन दौड़ लिया तीन संग। तो हम ये सिर्फ दावा करते हैं। तो प्रत्येक दिन हम राज्य से झूठ बोल रहे होते हैं कि राज्य हम आप अपना तन मन धन आपको दे रहे हैं। अगर हमने अपना तन मन धन दे दिया, उसके बाद तो चाहे सुख हो चाहे दुख हो, हमें राज्य से किसी तरह की शिकायत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम कौन होते हैं शिकायत करने वाले। अगर हमें इस हम इस संसार के दुख से दुखी हो रहे हैं, इस संसार के सुख से सुखी हो रहे हैं, इसका मतलब ये कि हमने अपने आप को दृष्टा नहीं माना है। जब हमने ये कहा कि हमने राज्य को अपना मन दे दिया है, हमने अपना दिल दे दिया है, इस संसार में भी, जैसे आप सबने हमारी रहनी किताब को पढ़ा होगा, हमारी रहनी में एक बहुत अच्छी बात लिखी गई है वाणी आधारित, जिसमें स्वामी जी ने लिखा है कि अगर बच्चों का प्रेम पाना है तो हमें बच्चों के जैसा बनना पड़ता है।
हम बड़े हो गए उम्र में, हमारी जो सामान्य बोली है हम तुतला करके नहीं बोलते हैं, लेकिन जब कोई बच्चा हमारे सामने आता है तो हम जैसे बच्चा तुतलाता है हम भी उसको अल्ले ले ले करके हम तुतला करके उससे बात करते हैं, जबकि हम बच्चे नहीं हैं, हमारी भाषा स्पष्ट है, हमारे शब्द स्पष्ट हैं, लेकिन चूंकि हम बच्चों से, क्योंकि बच्चों का हृदय निर्मल होता है, उस पवित्रता का अगर हम प्रेम पाना चाहते हैं तो हमें भी कुछ हद तक हम बच्चों जैसे निर्मल अभी नहीं हो सकते। हमारे अंदर लाखों बुराइयां हो सकती है, लेकिन अगर हमें उस पवित्रता का प्रेम पाना है तो हमें पता है कि हम उनके साथ बच्चे बन करके रहेंगे। तो जिस तरह से बच्चों का प्रेम पाने के लिए बच्चा बनना पड़ता है, उसी तरह से अगर हमें उसका प्रेम पाना है, अक्षरातीत का अगर प्रेम पाना है, तो हमारे अंदर भी वैसी योग्यता होनी चाहिए, हमारी जो पात्रता है वो भी वैसी होनी चाहिए। इसलिए किरणतन की वाणी कहती है कि दिल अपना दे उनका लीजिए, इन विध चरणों पहुंचाए। अगर हमें राज्य का दिल चाहिए, अगर हम चाहते हैं कि हम राज्य के दिल में डूबें, तो पहले हमें अपने दिल को देना होगा। हम ये दुनिया के उदाहरण से सीख चुके हैं, पहले के उदाहरणों से, वर्तमान में हमारे साथ जो घटित हो रहा है, मैंने जैसे बच्चे का उदाहरण दिया उससे सीख चुके हैं, और वाणी की उन चौपाइयों से सीख चुके हैं कि अगर हमें राज्य के दिल की गहराई को जानना है, क्योंकि जो कुछ है पूरा परमधाम ही तो राज्य का दिल है। राज्य के दिल का विस्तार ही 25 पक्षियों के रूप में है, आठों सागरों के रूप में उन्हीं का विस्तार है। तो अगर हम राज्य के दिल को जानना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले अपना दिल देना होगा। और जब हम सिर्फ मुख से कह रहे हैं कि हम अपना दिल दे चुके हैं राज्य को, तो ये ब्रह्म सृष्टियों से गुनाह हो रहा है। इसीलिए इस प्रकरण में आशिक के गुनाह गिने गिनाए गए हैं। अब जैसे जैसे हमारी अवस्था बदलती जाती है, जैसे जैसे हम अध्यात्म के शिखर पर बढ़ते जाते हैं, वैसे वैसे, जैसे उदाहरण के लिए, ये उदाहरण मैं कई बार पहले भी दे चुका हूँ कि एक बच्चा अगर प्राइमरी में पढ़ता है, इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहा है, तो तब भी वो इंग्लिश पढ़ रहा है। प्राइमरी में पढ़ते हुए किसी भी भाषा को जानने का, मैं अंग्रेजी का उदाहरण दे रहा हूँ, अंग्रेजी में आठ पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं। तो जब वो प्राइमरी में पढ़ रहा है तो उसके अंदर कुछ शंकाएं होंगी भाषा से संबंधित, अंग्रेजी से संबंधित। उन शंकाओं को अपने शिक्षकों से, अपने टीचर्स से पूछेगा और समाधान करेगा। जब वो प्राइमरी के बाद में जब वो बोर्ड में पहुंचता है, दसवीं में पहुंचता है अथवा बारहवीं में पहुंचता है, तब भी वो अंग्रेजी पढ़ रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच वही है, लेकिन उसके अंदर की जो शंकाएं हैं अब वो अलग हैं। पांचवी में पढ़ते हुए, प्राइमरी में पढ़ते हुए उसको जो शंकाएं थी उन शंकाओं का समाधान हो चुका है, लेकिन दसवीं बारहवीं में अब उसके अंदर कुछ और शंकाएं, उसका स्तर बढ़ा हुआ है। उसके बाद जब वो ग्रेजुएशन करेगा, अगर अंग्रेजी में ही ग्रेजुएशन करेगा तो तब भी पार्ट ऑफ स्पीच वही रहेंगे, लेकिन उसकी शंकाओं का स्तर बढ़ेगा। उसको जो प्रश्न दिए जाएंगे समाधान करने के लिए उनका स्तर और कठिन हुआ रहेगा। उसके बाद जब वो मास्टर्स करेगा तब उसकी अवस्था कुछ और होगी, और जब वो पीएचडी करता है तब उसकी अवस्था कुछ और रहती है। वैसे ही सबसे पहले अगर हमें ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई है तो उस अवस्था में हम लौकिक देवी देवताओं की पूजा कर रहे होते हैं, उनकी भक्ति कर रहे होते हैं, तो वो गुनाह होता है। उनसे दुनिया की इच्छा उनके सामने रख रहे होते हैं तो वो गुनाह होता है। उसके बाद तारतम्य ज्ञान लेते हैं हम और लौकिक दुनिया के देवी देवताओं की पूजा हम छोड़ देते हैं। एक गुनाह हमने समाप्त किया, अब हमारा स्तर एक स्टेप आगे हो गया, एक सीढ़ी हम ऊपर चढ़े अध्यात्म की दिशा में। लेकिन अब हम क्या कर रहे हैं, मैंने पहले ही उदाहरण में कहा था कि हम लौकिक देवी देवताओं से मांगना छोड़ करके अब हमने राज्य से मांगना शुरू किया। एक गुनाह छोड़ा, अब हमारा स्तर भी बढ़ा, लेकिन गुनाह भी अब हमारा परिवर्तित हो गया। अभी भी अभी भी हम बेगुनाह नहीं हुए हैं। उसके बाद अब हम राज्य से लौकिक चीज़ें मांगना छोड़ रहे हैं। उस अवस्था में पहुंचने के बाद, जैसे मैंने पहले कहा, प्रेम दर्द में इश्क तुम्हारा फिर फिर मांगू फिर, वहाँ पहुंचने के बाद अब हमने पहले के गु-, दोनों गुनाहों को छोड़ दिया। अब हमारा स्तर कुछ ऊंचा हुआ, अब हद-, हम अध्यात्म में थोड़ा और आगे बढ़े, थोड़ी और गहराई में हम जा रहे हैं। तो अब दो गुनाहों से हम पल्ला छुड़ा चुके हैं, अब हम तीसरा गुनाह कर रहे हैं। तीसरा गुनाह कौन सा, कि राज्य से हम प्रेम मांग रहे हैं। तो सिंधी की वाणी में पहुंचते पहुंचते आशिकों के गुनाह गिनाते गिनाते इंद्रावती जी ने यहाँ तक कह दिया कि इश्क मांगू या गुनाह सो सब हाथ हुक्म। तो यहाँ तक सिंधी की जो अवस्था है इंद्रावती जी की, इस अवस्था तक पहुँचते पहुँचते तो प्रेम मांगना भी गुनाह हो गया है। लेकिन आज हम सब सुंदर साथ की स्थिति वही नहीं है, एक जैसी नहीं है। तो सुंदर साथ सिर्फ एक चौपाई को पकड़ करके, सिर्फ एक चौपाई का भाव पकड़ करके कोई ये ना कहे कि हमें राज्य से प्रेम नहीं मांगना चाहिए। अगर हम प्रेम भी नहीं मांगेंगे, या तो हमारी स्थिति उस अवस्था तक पहुंच चुकी हो, या तो हमारी आत्मिक स्थिति इतनी ऊंची हो चुकी हो कि राज्य अपने आप ही प्रेम दे रहे हैं। उस प्रेम का अगर हमें अनुभव हो रहा है तो मांगने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन चूंकि अभी हमारा स्तर इतना ऊपर नहीं उठ पाया है, अगर हम राज्य से राज्य का प्रेम भी नहीं मांगेंगे और अगर हम किरंतन की भी अवस्था में नहीं है, सिंधी की भी अवस्था में नहीं है, तो फिर हम शुष्क हो जाएंगे, तो फिर हम केवल बौद्धिक चतुराई में ही लगे रहेंगे। तभी तो किरंतन के उस प्रकरण में कहा, इलम चातुरी खूबी अंग की, मोहे एही पट लिख्या अंकुर, एही न देवे देखने मेरे दुल्हे के मुख का नूर। क्योंकि अभी हम न प्रेम हमारे अंदर है राज्य के लिए, न राज्य के लिए दर्द है, और न हमारे अंदर वो त्याग है, न वो श्रद्धा भावना है, न वो समर्पण है। तो सिंधी की अवस्था तो बहुत दूर की बात है। और अगर हम इतना भी नहीं कर रहे हैं, जैसे अंग्रेजी में कहावत कही जाती है कि something is better than nothing, कुछ ना होने से तो कुछ होना अच्छा है। पहले हम ज़ीरो थे बिल्कुल, हमारे पास कुछ नहीं था। अब शुरुआत में हमने राज्य से राज्य का प्रेम मांगा, हमने राज्य से राज्य का सुख, राज्य का लज्जत मांगा, और एक अवस्था में पहुंचने के बाद अब मांगने की भी आवश्यकता नहीं पड़ रही है। और उस अवस्था में पहुंचने के बाद दुनिया के जब साधु कहते हैं ना, शायद कबीर जी का ये वचन है, वो कहते हैं बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले न भीख। लेकिन वो उस अवस्था की बात है जिस अवस्था में पहुंचने से पहले एक बार मांगना पड़ता है। तो अगर हमारी वो स्थिति नहीं आई है, किरंतन की उस चौपाई वाली अगर स्थिति नहीं आई है, तो सबसे पहले हम राज्य से राज्य को मांगे, लेकिन उसके लिए भी समर्पण चाहिए। जैसे मैंने कहा कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना है और सब कुछ पाने के लिए सब कुछ खोना पड़ता है। जैसे इस चौपाई में कहा कि आशिक कहिए तिनको जो हक पर होए कुर्बान, तो हमें पहले कुर्बानी करनी पड़ेगी। और कुर्बानी का मतलब क्या होता है कि एक बार अपने आप को गला देने के बाद, एक बार अपना समर्पण करने के बाद, अब कुछ क्या हो रहा है हमारे साथ तो हमें सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तब हम कहेंगे कि हम दृष्टा भाव से हैं। अब जैसे एक भजन गाया करते हैं, सुंदर साथ पंजाबी में भजन है, जिसमें कहा कि हमारा हमारी जो डोरी है वो साहेब के हाथ में है, राज्य जैसा कराएंगे वैसा हम करेंगे, अथवा राज्य जैसा कराएंगे वैसा हमें मंजूर है। तो हम उनको उन भजनों की पंक्ति को अथवा ऐसी भाव वाली वाणी में भी बहुत सारी चौपाई है। जैसे हम कहते हैं, जानो तो राजी रखो, जानो तो दलगीर, या पाक करो हादीपना, या बैठाओ माहे तकसीर। हम कहते हैं ज्यों जानो त्यों रखो धनी तुम्हारी में।
तो उस अवस्था में पहुंचने के लिए सबसे पहले कुर्बानी की आवश्यकता होती है और अभी अभी हमसे वही नहीं हो रहा है। ज्ञान की हम बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, हम चितवनी की भी बहुत गहरी गहरी बातें बौद्धिक रूप से कर देते हैं, शाब्दिक व्याख्या भी हम बहुत गहरी गहरी कर देते हैं, बहुत लंबी लंबी व्याख्या कर देते हैं, लेकिन कुर्बानी व्याख्या का विषय नहीं है, कुर्बानी तो करने का विषय है। तो अगर हमसे कुर्बानी नहीं हो रही है तो वही हमसे सबसे बड़ा गुनाह हो रहा है, जिसको इस प्रकरण में आशिक के गुनाह के नाम से बताया गया है। तो कुर्बानी न करना ब्रह्म सृष्टियों का एक गुनाह है। आगे इस प्रकरण में ऐसे बहुत सारे गुनाह बताए गए हैं जो कि उसी से जुड़े हुए हैं। जैसे आगे एक चौपाई इंद्रावती जी कह रही हैं कि आशिक गुज मासूक का सो लेवत है रोए रोए, ऐसी उल्टी अकल आशिक की सुख सुख कहे औरों को सोए। अगर राज्य का सुख ब्रह्म सृष्टि को, आशिक ब्रह्म सृष्टि को प्राप्त हो रहा है, उनका लज्जत, उनका स्वाद प्राप्त हो रहा है, तो रो रो करके, विरह में डूब करके ब्रह्म सृष्टि उसको ग्रहण करती है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि आशिक कहलाने वाली ब्रह्म सृष्टि अगर थोड़ा सा अल्प मात्र सुख भी अनुभव हो रहा है किसी तरह से, तो उसका ढिंडोरा पीट रही है। तो आशिक कहलाने वाली ब्रह्म सृष्टि से ये बात हो रही है, ये गुनाह हो रहा है। कहते आशिक कहा वे आपको फिर बोलावना भरतार, जाए न बोलाई खसम की सो औरत बेएतबार। इंद्रावती जी कह रही हैं कि अगर हम ब्रह्म सृष्टियाँ अपने आप को आशिक कहला रही हैं और फिर राज्य के द्वारा भरतार प्रियतम आत्मा के पति श्री राज्य के द्वारा हमें कोई भी स्वाद मिल रहा है, तो उसको अगर हम दूसरों के सामने बता रहे हैं, मान लीजिए उदाहरण, अगर लौकिक उदाहरण से समझना है तो अगर इस संसार की कोई स्त्री उसके और पति के बीच के प्रेम संबंध को किसी तीसरे के सामने अगर प्रकट कर रही है तो उसको क्या कहेंगे? जैसे इस चौपाई में कहा ना कि सो औरत बेएतबार, ऐसी जो स्त्री है वो बेएतबार का मतलब भरोसे लायक नहीं है, बेईमान उसको कहते हैं। उसी तरह से अगर हम हम भी राज्य के द्वारा प्राप्त होने वाले सुख का ढिंडोरा पीट रहे हैं तो हमारे लिए भी वही शोभा फिर, हमारे लिए भी वही टैग दिया जाएगा, जैसे कि इस चौपाई में कहा। सुनने में बुरा लग सकता है, दुखद लग सकता है, लेकिन इस चौपाई में स्पष्ट कहा कि जाए ना बोलाई खसम की सौ औरत बेएतबार। अगर हम ढिंडोरा पीट रहे हैं तो हाँ, एक अवस्था ऐसी होती है जिस अवस्था में जैसे कि इंद्रावती जी के द्वारा राज्य कहलवा रहे हैं ब्रह्म सृष्टियों की जागृति के लिए, ब्रह्म सृष्टि को प्रबोध करने के लिए, लेकिन इंद्रावती जी ने कहीं पर भी ये नहीं कहा कि राज्य हमें ऐसा सुख दे रहे हैं, ऐसा सुख दे रहे हैं, राज्य ने मेरे साथ प्रेम की, ये लीला की, ऐसा नहीं कहा। हाँ, राज्य ने हमें प्रेम दिया ऐसा कहा, लेकिन वो भी तब कहा कि ब्रह्म सृष्टियों को सिखापन देना था, तो उन सब ब्रह्म सृष्टियों को सिखापन देने के लिए इंद्रावती जी ने ऐसा कहा कि मैंने जब ऐसा ऐसा किया तो ऐसा करने के बाद राज्य ने मेरे साथ ऐसी प्रेम की लीला की, वो सिर्फ सिखापन देने के लिए थी। तो वाणी में इतनी सिखापन दी गई है कि अब हमें ये ढिंडोरा पीटने की आवश्यकता नहीं है कि राज्य हमें ये ये सुख दे रहे हैं, हमें राज्य का ऐसा दर्शन हो रहा है, ये बताने की आवश्यकता नहीं है। अगर हम सुंदर साथ को वास्तव में प्रबोधित करना चाहते हैं, अगर हमें लगता है कि हाँ इन बातों से सुंदर साथ का भला हो सकता है, तो हम सुंदर साथ को सिर्फ इतना कहें कि सुंदर साथ जी अपनी रहनी में इस इस जगह पर ऐसा ऐसा परिवर्तन लाएंगे तो हमें राज्य का स्वाद मिल सकता है, राज्य का आनंद मिल सकता है। तो इस तरह से कहना, इसमें कोई गुनाह नहीं है। लेकिन हम अगर ढिंडोरा पीटते हैं कि राज्य तो हमें यहाँ पर दिखते हैं, मैंने कई बार सुना, सुनने में हास्यास्पद लगता है, कुछ सुंदर साथ कहते हैं कि हम रोटी बना रहे होते हैं, हम, हमें तो तवे पर राज्य दिखते हैं। कुछ सुंदर साथ कहते हैं हम गाड़ी चला रहे होते हैं तो हमें स्टीयरिंग के सामने राज्य बैठे हुए दिखते हैं। कुछ सुंदर साथ कहते हैं कि हम तो आंख बंद करके गाड़ी चलाते हैं और राज्य ही हमारी गाड़ी की स्टीयरिंग को चलाते हैं। तो ऐसी बातें ढिंडोरा पीटने के लिए नहीं होती। आपका भाव हो सकता है कि आप भोजन बनाते हुए आप राज्य को याद कर रहे हैं, भावलीनता में डूबे हुए हैं, आप गाड़ी चलाते हुए भी चर्चा अथवा वाणी सुनते हुए एक सेकंड के लिए अथवा दो सेकंड के लिए आप राज्य को दिल से याद कर सकते हैं। लेकिन आप ये ढिंडोरा पीटने लग जाएं कि राज्य हमारी गाड़ी चलाते हैं, राज्य हमें भोजन के रोटी पकाने वाले तवे पर दिखते हैं, तो ये सिर्फ ढिंडोरा पीटने वाली बात है, इससे आपकी आध्यात्मिक उन्नति नहीं होने वाली है। हाँ, रुक जरूर जाएगी, क्योंकि इससे क्या होगा, मान लीजिए जैसे आप इसके पीछे आप आध्यात्मिक कारण भी समझ सकते हैं, आप इसके पीछे साइंटिफिक कारण भी समझ सकते हैं। जैसे हम कहते हैं ना कि वैज्ञानिक भाषा में अगर हम कहें तो कहते हैं कि प्रत्येक क्रिया का एक रिएक्शन होता है, एक परिणाम होता है। वैसे ही आध्यात्म में भी हम कहते हैं कि कर्म का फल मिलता है। मान लीजिए आप दो चार दिन के लिए सेवा कर रहे हैं, दो चार दिन के लिए चितवनी कर रहे हैं, आपको राज्य ने किसी तरह से एक झलक दिखा दी, चाहे भावलीनता में डूब कर हो, चाहे किसी तरह से, और आपने फिर उसका वर्णन दस लोगों के बीच में कर दिया, आपको थोड़ा सा सुख भी मिला, प्लस आपने दस लोगों के सामने वर्णन किया तो दस लोगों के दिमाग में अथवा दस लोगों के मन में आपके लिए जगह ऊंची हो गई।
उनके मन में तो आपकी जगह ऊंची हुई कि इनके इनके साथ राज्य का अनुभव हुआ है, इनको राज्य ने अपना अनुभव दिया है, लेकिन चूंकि आपने जितना किया था, जितने, जितनी सेवा की थी, जितना समर्पण किया था, उसका फल आपको दो रूपों में मिल चुका है। सुंदर साथ के बीच में आपका सम्मान हो रहा है तो लौकिक फल मिल रहा है, आपको थोड़ा सा जो स्वाद मिला है वो अलौकिक फल के रूप में मिला, लेकिन आपने जितना किया उसका फल अब मिल चुका है। इसलिए अगर हम चाहते हैं कि उसका हम सिर्फ अलौकिक ही फल लें, सिर्फ राज्य का स्वाद रूपी फल ही अगर हम लें, तो फिर इस संसार में लौकिक सम्मान अथवा लौकिक प्रतिष्ठा रूपी फल लेने की कोशिश ना करें। इससे क्या होगा कि आप आध्यात्मिक फल से, आप आध्यात्मिक स्वाद से, आध्यात्मिक उन्नति से वंचित रह जाएंगे। तो क्योंकि आपने जितना कर्म किया उसका तो फल आपने दूसरे रूप में ले ही लिया है। तो इसीलिए ये सब गुनाह है। इसको किरण सिंधी ग्रंथ की इस वाणी में इंद्रावती जी ने आशिक के गुनाह कहकर वर्णित किया है। तो जब भी समय लगे सुंदर साथ इस प्रकरण को अगर शुरू से लेकर के अंत तक पढ़ेंगे, अभी तो हमने दो ही विषयों में बात की है, दो ही गुनाहों के विषय में। ऐसी बहुत सारी बातें हैं कि हम ब्रह्म सृष्टियों ने कौन कौन सा ऐसा गुनाह किया है जागनी के ब्रह्मांड में आने के बाद। सिंधी की अवस्था तक पहुंचते पहुंचते तो सारी चीज़ें गुनाह लगने लगती है, राज्य के अलावा सब कुछ गुनाह लगने लगता है। एक अवस्था ऐसी है किरंतन में जिस प्रकरण में इंद्रावती जी कह रही हैं उस प्रकरण में तो अवस्था ऐसी है कि उस समय में हमें राज्य भी दिख रहे हैं, उस समय में हमें सुंदर साथ भी दिख रहे हैं, उस समय में हमें पूरा 25 पक्ष परम धाम का दिख रहा है। लेकिन सिंधी तक आते आते, क्योंकि उसके आगे मारिफत सागर ग्रंथ है, तो सिंधी तक आते आते एक अवस्था मारिफत की बन जाती है। मारिफत का वर्णन नहीं किया है, अवस्था बन जाती है। तो मारिफत की अवस्था में पहुंचने के बाद तो राज्य ही है, राज्य के अलावा और कुछ नहीं है। उनके अलावा जो कुछ भी अगर है, जो कुछ भी अगर हमारे अंदर आ रहा है, तो उन सब को गुनाह की श्रेणी में खड़ा किया है। तो जब हम सिंधी ग्रंथ के इस प्रकरण को हृदय से पढ़ेंगे, पूरी भावलीनता के साथ में पढ़ेंगे, तो हमें समझ में आएगा कि हम अभी बहुत पीछे हैं। हम में से अधिकांश सुंदर साथ तो उस अवस्था तक भी नहीं पहुंचा है कि हम राज्य से सिर्फ राज्य का प्रेम, दर्द और इश्क तुम्हारा, उस अवस्था तक हम नहीं पहुंचे हैं। तो सिंधी की बात तो बहुत दूर की है, लेकिन हाँ, अगर हम इसको दिल से पढ़ते हैं, अगर हम अपने गुनाहों पर दिल से विचार करते हैं, तो हम छोड़ने के लिए भी प्रयास कर सकते हैं। लेकिन अगर हमने कभी विचार ही नहीं किया, अगर हमें पता ही नहीं चले कि हमारी गलती क्या है, तो हम उससे कैसे छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं सभी सुंदर साथ से ये आग्रह करते हुए कि अपने अपने घर में जो ये अनमोल अवसर प्राप्त हुआ है, मैं प्रत्येक दिन सभी सुंदर साथ से प्रार्थना करना चाहूँगा कि जिस दिन जिस प्रकरण की चर्चा हो, क्योंकि चर्चा में तो हम एक या दो चौपाई का ही भाव बता पाते हैं, तो जिस प्रकरण की चर्चा हो उस पूरे प्रकरण को कम से कम एक प्रकरण को सही देख लें एक बार, और ऐसे देखें, ऐसे ना देखें कि हम चौपाई पढ़ रहे हैं और चौपाई का अर्थ पढ़ रहे हैं। मैं ये भी नहीं कहता कि आप टीका पढ़िए, आप वाणी लीजिए, वाणी को खोलिए, इस प्रकरण को खोलिए। हाँ, आप टीका उस समय में देखिए जब आपको उस चौपाई का अर्थ समझ में नहीं आ रहा है, भाव समझ में नहीं आ रहा है। अगर आपको भाव समझ में आ रहा है तो टीका भी देखने की आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ ये भाव लेकर के पढ़िए कि राज्य हमसे बात कर रहे हैं और हम राज्य से बात कर रहे हैं। अगर आप इस भाव के साथ में वाणी को पढ़ेंगे तब तो जैसे हम सेवा पूजा में एक चौपाई कहते हैं, आरती अंग चतुर्दश केरी, तो राज्य के चौदह अंग ऐसा हम कहते हैं, ये कहना सार्थक होगा। अन्यथा सिर्फ हम शब्दों का अर्थ ही जानने के लिए अगर हम पढ़ेंगे तो इसका कोई लाभ नहीं होगा। हम ये भाव लेकर के पढ़ें कि राज्य हमसे बात कर रहे हैं। तो मैं सभी सुंदर सच से आग्रह करूंगा कि सिंधी ग्रंथ का ये जो प्रकरण है आशिक के गुनाह, प्रकरण संख्या चौदह है। चौदह के बाद आगे जो पंद्रहवां प्रकरण है, पंद्रहवें प्रकरण में भी इसी विषय को निरंतरता दी गई, इसी विषय को लगातार आगे बढ़ाया है। उसमें मैं खुदी की पहचान कराई है, वैसे उस प्रकरण का जो शीर्षक है, और उस मैं खुदी को भी तो गुनाह की श्रेणी में लाया गया है। तो ब्रह्म सृष्टियों के क्या क्या गुनाह है ये इस प्रकरण में बताया गया है। और सिर्फ गुनाहों को पढ़ना, गुनाहों को जानना, उसका कोई मतलब नहीं होता। जैसे अंग्रेजी में एक कहावत कही जाती है, कहते हैं sorry is nothing without change. अगर हम अपनी गलती की पहचान करते हैं, अगर हम सॉरी बोलते हैं, अगर हम क्षमा भी मांगते हैं, लेकिन अपनी रहनी में परिवर्तन नहीं लाते हैं, तो उस गलती के एहसास करने का भी कोई मतलब नहीं होता है। इसको अगर मैं कठोर शब्दों में कहूँ, अगर मैं खड़ी भाषा में कहूँ, तो अगर हम ये जानते हैं कि हमने गलती की है और अगर हम ये मानते भी हैं कि हमने गलती की है और उसके बाद भी सुधार नहीं करते, तो ये फिर दादागिरी है। दादागिरी का मतलब, दादागिरी में क्या होता है कि क्या कर लेगा कोई, क्या कर लेगा। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर हम गलती कर रहे हैं और गलती की पहचान कर रहे हैं कि हमसे ये गलती हो रही है, उसके बावजूद भी अगर हमें हम अपने आप में सुधार नहीं ला रहे हैं, तो फिर इसका मतलब है ये है कि हमने अपनी गलती मानी ही नहीं है। हमने सिर्फ कहने के लिए ऊपरी तौर पर मान लिया कि हमसे गुनाह हुआ है। तो इसीलिए हम सिंधी ग्रंथ के इस प्रकरण को ये भाव लेते हुए पढ़ें कि हम आगे से ये गलती नहीं दोहराएंगे और हमसे अब तक जो जो भी भूल हुई है, जैसे इस प्रकरण की पहली चौपाई में कहा, जो हमसे लटी भई ऐसे करे ना कोई मुतलक, जो हमसे भूल हुई है वैसा तो कि इस संसार के झूठे लोग भी नहीं करते। जीव सृष्टि में पैदा हुए लोग भी अपने आशिक आशिक कहलाने के बाद अपने मासूक के लिए वैसा नहीं करते जैसा हमने किया है। तो इस प्रकरण को भाव के साथ पढ़ें, इसके भाव को समझें और अपनी रहनी में उतारें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। प्रणाम जी।